UPPCS 2022 का परिणाम चूँकि कैटेगरी वाइज नहीं दिया था, काफ़ी लोगों को पता नहीं चल पाया था कि उनका एग्जीक्यूटिव में हुआ है या नहीं हुआ है, या किस किस पोस्ट के लिए हुआ है, उनको पता नहीं चल पा रहा था। तो आज जब फॉर्म आया तो भी काफ़ी दिक्कत हो रही थी, दुविधा हो रही थी समझने में लोगों को, और इसीलिए शायद इतने सारे मैसेज आ रहे थे। मैंने सोचा क्या हो गया ऐसा, बट अभी आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं कि आपके फॉर्म में ही क्लियर है। जब आप पेमेंट करोगे, फ़ी जब सबमिट करोगे, उसके बाद जो आपका फॉर्म खुल कर आएगा तो आपको ये समझ में आएगा कि इस बार जो परिणाम आया है वो तीन कैटेगरीज में बट कर आया है, ग्रुप वन, ग्रुप टू और ग्रुप थ्री। ध्यान रखिएगा, तो तीन कैटेगरीज में ये बट कर आया है। ग्रुप वन एग्जीक्यूटिव का ग्रुप है, अर्थात अगर आप एग्जीक्यूटिव में क्वालिफाई होंगे तो आपका ये ग्रुप वन एग्जीक्यूटिव लिख कर आ रहा होगा। अब कई सारे पद बहुत कम संख्या में थे, चार, पाँच, छः, सात, आठ इस तरीके के, जो स्पेशल पोस्ट वाले थे, जो प्रीलिम्स में आपने यस भरा होगा या नो भरा होगा, वो सब आपका लिख कर आ होगा। जैसे विधि स्नातक है, नो या यस, कृषि स्नातक नो या यस भरना है, वाणिज्य स्नातक है, अर्थशास्त्र स्नातक है और भौतिकी वाला है, रसायन वाला है, ये सभी एग्जीक्यूटिव के हैं, मतलब ठीक है, इस तरीके से। तो एग्जीक्यूटिव ग्रुप में जितने भी पद हैं स्पेशल पोस्ट, जिसके लिए अब चूंकि आप एग्जीक्यूटिव में क्वालिफाई हुए हैं तो हालांकि ये देना नहीं चाहिए था इनको, क्योंकि आपने जब प्रीलिम्स में ऑलरेडी यस या नो कर दिया है तो सिर्फ उतना ही देना चाहिए जितने के लिए आप एलिजिबल हो। लेकिन कोई बात नहीं है, ये आप कह सकते हैं एक बचकानी हरकत उनकी, इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि प्रीलिम्स में आप आपने ऑलरेडी जो इन्फॉर्मेशन दी है वो स्टोर है उनके पास, वो वेरीफाई कर ही लेंगे। और वैसे भी आप क्यों गलत फॉर्म भरोगे, जब यस किया है तो यस ही भरोगे, नो किया है तो नो ही भरोगे। तो कुल मिलाकर के ग्रुप वन एग्जीक्यूटिव में अगर आप क्वालिफाई हैं तो आप यहाँ पे यस नो कर दीजिए, ठीक है। ग्रुप टू में जो था वो एग्जीक्यूटिव का नहीं था, ग्रुप टू जो था सीनियर लेक्चरर डाइट का था, तो जो इस पद के लिए क्वालिफाई हुए होंगे उनका ग्रुप टू में आ रहा होगा। ग्रुप थ्री होटल मैनेजमेंट वाला था, जो इस ग्रुप में क्वालिफाई होंगे उनका ये लिख कर आ रहा होगा। जो एग्जीक्यूटिव में नहीं होंगे और ग्रुप टू या ग्रुप थ्री में होंगे तो उनका या तो ग्रुप टू आ रहा होगा या ग्रुप थ्री लिख कर आ रहा होगा, एग्जीक्यूटिव लिख कर नहीं आ रहा होगा। जो एग्जीक्यूटिव और ग्रुप वन ग्रुप टू में होंगे उनका ग्रुप थ्री लिख कर नहीं आ रहा होगा। जो तीनों ग्रुप में हैं उनका इस तरह से तीनों ग्रुप का आ रहा होगा। तो यही साधारण सी बात है। तो आप कैसे पता करें कि आपका एग्जीक्यूटिव में हुआ है या नहीं हुआ है, तो एग्जीक्यूटिव यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रुप वन, ठीक है। और यहाँ पे जो आपके अर्हता है जो आपने प्रीलिम्स में भरी थी वो यहाँ भी भर दीजिए, सीधी सी बात है, यस या नो जो भी है। विधि स्नातक हैं तो कर दीजिए यस, जैसा आपने प्रीलिम्स में किया था सेम यहीं पर करना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर आप सोचें कि हम यस कर दें तो कुछ हो जाएगा, नहीं, उससे कोई मतलब नहीं, बल्कि आप हाईलाइट हो जाओगे उसमें। ठीक है, तो मुझे लगता है कि ये छोटी सी दुविधा थी, टेक्निकल पॉइंट था, और अभी आपकी दुविधा सॉल्व हो गई होगी ये वाली। अगर और भी कुछ दुविधा है, क्वेरी है, तो आप कर सकते हैं, उसका भी देखते हैं क्या है। फ़िलहाल जो प्रॉब्लम सामने आ रही थी वो यही थी। तो अगर और कोई दुविधा है तो आप नाइन फोर फाइव मेरे व्हाट्सएप पे भी लिख कर बता सकते हैं, nine four five three double seven five zero three nine. ठीक है। हालांकि आयोग को एग्जीक्यूटिव और भी अन्य जो ग्रुप्स दिए हैं, इनका जो कैटेगरी वाइज देता था पहले, ऐसा ही देना चाहिए था, उससे क्लैरिटी रहती थी। अभी बहुत सारी चीज़ें अनक्लियर रहेंगी। ठीक है, फ़िलहाल अब सिस्टम के बारे में क्या ही कहा जाए, इसका क्या औचित्य रहा कि परिणाम को देने का ढंग बदल दिया गया अचानक। फ़िलहाल आप लोग तैयारी करिए, समय बहुत कम है, परीक्षा अपने समय से होगी, एग्ज़ाम टलेगा नहीं, किसी भी गलतफहमी मत रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।